जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, नए वर्ष की शुरुआत हो चुकी है और ये नया वर्ष आपके लिए बहुत कुछ खास लेकर आया है। इस नए वर्ष में आपको वो प्राप्त होने वाला है जिसकी आपने कल्पना की थी, जो आप प्राप्त करना चाहते थे। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ इस वर्ष के पहले महीने जनवरी माह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये जनवरी का महीना कैसा रहेगा, इस महीने में ग्रहों की स्थितियां कैसी होने वाली हैं, कौन सा ग्रह आपके लिए लाभदायक रहेगा, क्या उपाय आप कर सकते हैं, किस तरह के प्रभाव आपको इस महीने में देखने को मिलेंगे और सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि इस महीने में कई ग्रह राशि बदलेंगे और कुछ महत्वपूर्ण ग्रह गोचर भी होंगे जो बरसों के बाद होंगे। तो इस महीने में जो मध्य माह होगा, सूर्य का राशि परिवर्तन होगा और सूर्य जो है वो मकर राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य का मकर राशि में जाना भी एक बहुत ही उत्तम रिजल्ट देता है क्योंकि वो मकर संक्रांति का दिन माना जाता है। तो मकर संक्रांति इस वर्ष में, इस महीने के मध्य में आएगी और इस महीने के ही मध्य माह के बाद 17 जनवरी को शनि का भी राशि परिवर्तन होगा 30 वर्ष के बाद, जो कि शनि अपनी राशि कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध का भी राशि परिवर्तन होगा, शुक्र का राशि परिवर्तन भी होगा। तो कई ग्रहों का राशि परिवर्तन बड़े बड़े प्रभाव आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगे। तो इनका कैसे प्रभाव होगा, क्या रिजल्ट आपको मिलेंगे, चलिए अब जान लेते हैं विस्तार से। तो देखिए, तुला राशि के जातक, एक बात तो है कि जब नया वर्ष ये शुरू हो चुका है तो आप इस महीने में, इस पहले महीने में सफलता की नई ऊंचाइयां हासिल कर सकते हैं। ये महीना आपके और आपके परिवार के लिए भाग्यशाली समय लेकर आया है। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ अपने बंधन को मजबूत करने का प्रयास करेंगे। इस प्रकार आप अपने जीवन में कुछ नए बदलाव भी देख पाएंगे जो आपके लिए सकारात्मक होगा, आपके लिए विकास लेकर आने वाला होगा। इस महीने में अनुकूल समय पर सूर्य का मकर राशि में जो गोचर होगा वो कई मायने में आपके लिए बहुत बड़े बदलाव देकर रहेगा, जो आपके सौभाग्य को बढ़ाएगा, आपकी वित्तीय स्थिति में सुधार लेकर आएगा और हर संभव जगह पर आपकी मदद करेगा। आप अवसरों का सर्वोत्तम तरीके से उपयोग करेंगे।
और याद रखें कि आपके जीवन में जल्दी ही कुछ महान चीजें भी घटित होने वाली हैं। कोई कुछ ऐसी आपके जीवन में घटनाएं होने वाली हैं जो आपके जीवन का रुख बदल देंगी, आपके जीवन के जीवन को देखने का मायने बदल देंगी। तो इसीलिए अपने आत्मविश्वास को बनाकर रखें, अपने आत्मविश्वास को बढ़ाकर रखें। और मध्य उसके मध्य माह के बाद जब 17 जनवरी 2023 को शनि का गोचर कुंभ राशि में होगा तो इस समय आप अपने बस स्वास्थ्य का उचित ध्यान रखेंगे। स्वास्थ्य संबंधी कोई भी परेशानी होती है तो उसको आप नजरअंदाज नहीं करेंगे, क्योंकि जब आप नजरअंदाज करते हैं ना किसी चीज को तो वो भारी पड़ सकता है। अब अगर आपके परिवार में कोई पारिवारिक मामला है तो उसको महत्वपूर्ण बातों को बातों के जरिए आप दूर कर पाएंगे। पहली बार में थोड़ी अटपटी बातें रख सकती हैं, लेकिन धीरे धीरे इनके फायदों का एहसास होना आपको शुरू हो जाएगा। सबसे बढ़कर आप सभी के सहयोग से आप अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय लेने में सफलता हासिल करेंगे। देखिए, इस महीने में आपकी राशि के स्वामी शुक्र का भी राशि परिवर्तन होगा। शुक्र वर्ष की शुरुआत से तो शनि के साथ रहेंगे मध्य माह तक मकर राशि में। उसके बाद 22 जनवरी को शनि के साथ ही दोबारा युति हो जाएगी कुंभ राशि में, क्योंकि शनि भी गोचर कर चुके होंगे और शुक्र भी गोचर कर चुके होंगे। लेकिन कुंभ राशि में शुक्र का जाना आपके जीवन में बहुत भाग्यशाली समय लेकर आएगा और इसका अधिकतम लाभ उठाने के लिए आपको तैयार रहना है। तो उसके लिए आपको एक तो स्वास्थ्य आपको सही रखना पड़ेगा, क्योंकि ये वो समय होगा जब इस समय सितारे आपके जीवन में सकारात्मक वृद्धि का संकेत दे रहे होंगे। मैं कहती हूँ ये महीना शनि की कृपा से तो आपके लिए अच्छा है ही, साथ में शुक्र बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आपको देगा, सकारात्मक रिजल्ट देगा, सकारात्मक वृद्धि देकर आया है, विशेष रूप से आपके प्रोफेशनल जीवन के लिए, जहां आप जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, दुकानदारी करते हैं, बिजनेस करते हैं, जो भी प्रोफेशनल आपका जीवन है उसके लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने उच्च अधिकारियों के साथ अच्छी बातचीत कर पाएंगे, उपयोगी बातचीत जिसको कहते हैं ना, वो कर पाएंगे। और ये जल्दी ही आपके काम पर आपकी पोजीशन को बढ़ाएगा, आपकी पोजीशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। जनवरी का महीना तुला राशि के लोगों के लिए एक बात मैं कह सकती हूँ कि बहुत बेहतरीन होने वाला है। इसको आप बहुत बेहतरीन बना भी सकते हैं। आपको बस किस चीज की परवाह करनी है, आपको सिर्फ एक चीज की परवाह करनी है, कॉन्फिडेंस लेवल हाई रखना है, आत्मचेतना आपके बनाए रखनी है और अपने आप को जितना अधिक एनर्जेटिक रखेंगे, सक्रिय रखेंगे, उतना अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप किसी भी तरह के लोगों और उनकी भावनाओं को कम ना आंकें, वरना इसका सीधा असर आपको अपने निजी जीवन पर दिखाई दे सकता है। जब आप कुछ कम आंकते हैं ना तो चीजें आपको दिखाई देती हैं कि नहीं, ये चीजें इस तरह से नहीं थी।
आप अपने घर के, घर परिवार की किसी बड़ी ज़िम्मेदारी का बोझ भी उठाएँगे इस महीने में। और सभी लोगों के साथ बड़े संयम के साथ और बहुत ही विनम्रता के साथ पेश आएँगे। ये आपका गुण है जो इस वर्ष की शुरुआत में ही दिखाई देना शुरू हो जाएगा। महीने के मध्य में भाई बहनों से किसी बात को लेकर मनमुटाव ज़रूर हो सकता है तो तब आपको थोड़ा सा संयम रखना है। जो आपके भाई बहन हैं, उनके साथ अपनी बॉन्डिंग को अच्छा बनाने की कोशिश करनी है। ये बॉन्डिंग, ये जो मनमुटाव है, ठीक हो जाएगा, लेकिन आपको थोड़ा संयम रखना होगा। जो नौकरी पेशा लोग हैं, वो इस दौरान अपने किसी भी काम को दूसरों के भरोसे ना छोड़ें, इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आप काम को दूसरों के भरोसे छोड़ते हैं तो चीज़ें उस तरह से नहीं होती हैं, उस तरह से उनका रिज़ल्ट प्राप्त नहीं होगा जैसा आप चाहते थे। और अगर आपके मन में नौकरी को बदलने का सोच विचार आ रहा है, यानी सोच रहे हैं आप तो आवेश में आकर इस संबंध में फैसला लेने से बचना होगा। जहाँ आप काम कर रहे हैं, वहाँ आप काम करते रहें, अभी नौकरी बदलने के बारे में आप ना सोचें। इस बात का खास तौर से ध्यान रखें। प्रेम की दृष्टि से ये महीना काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर प्रेम की दृष्टि से देखा जाए तो प्रेम की दृष्टि से साल का ये महीना मिला जुला रहने वाला है। खट्टी मीठी तकरारें बीच में होती रहेंगी, प्रेम संबंध आपका ठीक बना रहेगा और दाम्पत्य जीवन में आपको अपने जीवन साथी का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। संतान पक्ष की उपलब्धि से भी आपका मान सम्मान इस महीने में बढ़ सकता है। संतान को लेकर कुछ ना कुछ खुशी की बातें आपके जीवन में ज़रूर प्रवेश करेंगी। हाँ सेहत का ध्यान ज़रूर रखना है खान पान का विशेष तौर पर ध्यान रखना है और मौसमी बीमारियों से आपको बचकर रहना होगा। अब अगर बात करें हम उपाय की कि क्या उपाय आपके लिए सर्वश्रेष्ठ साबित होंगे तो देखिए इस महीने में आप एक तो शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं। शिव चालीसा का पाठ करना आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा और शिवलिंग पर आप कच्चा दूध ज़रूर चढ़ाएँ और सफ़ेद चंदन का तिलक लगाएँ। ये उपाय आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। आपके जीवन में जो शुभ रिज़ल्ट हैं, उनको देने में आपकी मदद करेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके।